उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं हूँ Dr. Pooja Bhatt, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग से। आज की हमारी व्याख्या का विषय है रंग। पिछले भाग में हमने कला के विभिन्न तत्वों के विषय में जाना था, जिसमें से रंग एक महत्वपूर्ण कला का तत्व है। आइए रंग के विषय में विस्तार पूर्वक जानते हैं। उद्देश्य। रंग के विषय में विस्तार पूर्वक जानने के बाद शिक्षार्थी कलर व्हील के बारे में जान पाएँगे, रंग की विशेषताओं का वर्णन कर सकेंगे, विभिन्न रंग योजनाओं की पहचान और उनकी व्याख्या कर पाएँगे, रंगों के प्रतीकात्मक अर्थ एवं मनोवैज्ञानिक प्रभाव की भी व्याख्या कर पाएँगे। इसके अतिरिक्त विभिन्न कमरों की आंतरिक साज सज्जा में रंगों के प्रयोग के विषय में जान पाएँगे। रंग। अक्सर हमने अपने चारों ओर रंग को देखा है। हर वस्तु का कोई न कोई रंग अवश्य होता है। सिर्फ कुछ वस्तुएँ ही ऐसी होती हैं जिनका कोई रंग नहीं होता, जैसे पारदर्शी कांच, जल इत्यादि। बाकी सभी वस्तुओं का कोई न कोई रंग अवश्य होता है। किसी भी वस्तु का रंग दिखना सूर्य के प्रकाश के ऊपर निर्भर करता है। सूर्य का प्रकाश जिस वस्तु पर पड़ता है, उस वस्तु द्वारा जितने रंगों का अवशोषण कर लिया जाता है वह दिखाई नहीं देते, और जिन रंगों को परावर्तित कर दिया जाता है वे रंग हमारी आँखों पर पड़ते हैं और वही हमें दिखाई देते हैं। रंग के कार्य व उपयोग। रंग का सबसे महत्वपूर्ण कार्य व उपयोग किसी भी वस्तुओं को पहचानने का है। रंगों की उपस्थिति के कारण हम प्रत्येक वस्तुओं को अलग-अलग रंगों में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एवं अलग-अलग रंगों द्वारा वस्तुओं की पहचान की जा सकती है। संकेत यानी सिंबल के रूप में भी रंगों का प्रयोग किया जाता है, जैसे ट्रैफिक के सिग्नल के लिए रंगों का प्रयोग होता है, खतरे के निशान के लिए, शांति के लिए आदि रूपों में भी रंगों का उपयोग किया जाता है। मनोदशा की सुधार करने के लिए भी रंगों का उपयोग किया जाता है। पहचान स्थापित करने के लिए भी रंगों का उपयोग किया जाता है, जैसे आजकल राजनीतिक दल रंगों का प्रयोग करके अपनी एक पहचान स्थापित करने का प्रयास करते हैं। कंपनियाँ, स्कूल एवं विभिन्न संस्थानों में रंगों के आधार पर यूनिफॉर्म का उपयोग किया जाता है, जिससे वे आसानी से पहचाने जा सकें।
रंग के गुण। रंग के मुख्यतः तीन गुण होते हैं। रंगत, यह अपने शुद्धतम रूप में रंग का एक नाम है। उदाहरण के लिए लाल, मैजेंटा या फिर हरा रंग। दूसरा, मान। मान रंगत में हल्केपन एवं गहरेपन का सूचक है। इसे रंगों का गहरापन व हल्कापन भी कहते हैं। किसी भी रंग में काला मिलाने से वह गहरा तथा सफ़ेद रंग मिलाने से हल्का हो जाता है। प्रकाश से लेकर अंधकार तक सफ़ेद व काले रंग के अनेक मिश्रण हो सकते हैं। इनके मिश्रण से रंगों के मान को घटाया अथवा बढ़ाया जा सकता है। प्रबलता। प्रबलता का अर्थ रंगों के चटकदार होने से है। रंगों में चटकपन शुद्धता के कारण भी हो सकता है और किन्हीं रंगों के मिश्रण द्वारा भी प्राप्त किया जा सकता है। आइए जानते हैं रंगों की कुछ और विशेषताओं के विषय में। शेड। किसी भी रंग को गहरा बनाने के लिए उसमें काले रंग को मिलाया जाता है और इसे शेड कहा जाता है। टिंट। रंग में सफ़ेद रंग मिलाने से रंग हल्का पड़ जाता है, तब हम उसे टिंट कहते हैं। टोन। रंग को म्यूट करने के लिए रंग में ग्रे मिलाया जाता है। सैचुरेशन। सैचुरेशन से तात्पर्य किसी भी रंग की शुद्धता से है। एक विशिष्ट रंग सबसे तीव्र होता है जब इसे सफ़ेद या काले रंग के साथ नहीं मिलाया जाता है। आइए इसे निम्न चित्र के माध्यम से समझते हैं। चित्र में जैसा आप देख रहे हैं, नीला रंग है। सबसे सर्वप्रथम नीला रंग ह्यू, अर्थात ये उसका नाम है। जब हम इसमें सफ़ेद रंग मिला देते हैं तो ये थोड़ा हल्का हो जाता है और इसे हम टिंट कहते हैं। काला रंग मिलाने पे यह डार्क हो जाता है और इसे हम शेड कहते हैं। फिर है टोन। जब इसमें ग्रे रंग मिला दिया जाता है नीले में तो यह कुछ इस प्रकार का दिखता है। अर्थात जब यह रंग पूरा नीला है तो यह सैचुरेटेड है और जैसे जैसे हम इसमें रंगों को मिलाते जाते हैं यह डीसैचुरेटेड हो रहा है। आइए इस चित्र के माध्यम से थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं इसको। देखिए, सबसे पहले रंग जो प्योर कलर है, मजेंटा रंग आपको दिख रहा है, गुलाबी सा रंग, यह इसका ह्यू है। जैसे ही हमने इसमें सफ़ेद रंग मिलाया, यह रंग थोड़ा हल्का हो गया है। उसके पश्चात टोन, इसमें ह्यू शुद्ध रंग, उसके बाद इसमें काला एवं सफ़ेद मिला दिया गया है। इसके पश्चात अंत में आता है शेड, जिसमें ह्यू में काला रंग मिलाया गया है।
अब समझते हैं रंग चक्र को। रंग चक्र क्या होता है, जिसे हम कलर व्हील भी कहते हैं। कलर व्हील में प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक रंग से मिलकर एक चक्र बनता है, जिसे वैज्ञानिक कलर व्हील या फिर रंग चक्र कहते हैं। इसमें आप प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक रंगों का मिश्रण देख सकते हैं। इस रंग के द्वारा विभिन्न प्रकार के डिज़ाइन क्रिएट करे जा सकते हैं और एक कलर स्कीम डेवलप की जा सकती है। आइए जानते हैं प्राथमिक रंग क्या होते हैं। प्राथमिक रंग यानी प्राइमरी कलर। प्राथमिक रंग लाल, पीला और नीला है। यह आधार रंग है। ये तीन रंग किसी भी प्रकार के अन्य रंगों में मिलाकर नहीं बन सकते हैं। यह अपने प्योर फॉर्म में होते हैं, परंतु इन रंगों को मिलाकर अन्य रंग बनाए जा सकते हैं। सेकेंडरी कलर्स। दो प्राथमिक रंगों को यदि हम समान मात्रा में मिलाएँ तो उन्हें हम द्वितीयक रंग कहते हैं। यह होते हैं नारंगी, हरा और बैंगनी। जैसे लाल और पीले को मिला के ऑरेंज यानी नारंगी रंग बन रहा है। पीले एवं नीले के मिश्रण से हरा रंग तथा नीले एवं लाल को मिलाकर बैंगनी रंग बन रहा है। तृतीयक रंग। ये प्राथमिक और द्वितीयक रंगों को समान मात्रा पर मिलाने से बनते हैं। उदाहरण के लिए नीला प्राथमिक और हरा माध्यमिक रंग का मिश्रण नीला हरा रंग तृतीयक कहते हैं, वह बनता है, जिसे आप इस चित्र के माध्यम से भली भांति समझ सकते हैं। रंगों की एक कैटेगरी और है, जिसे हम उष्ण रंग या फिर शीतल रंग कहते हैं। उष्ण जैसा कि नाम से ही विदित है, गर्म रंग, लाल, नारंगी, पीला, यह रंग तीन रंग ऊंच रंग या फिर गर्म रंगों की श्रेणी में आते हैं। ऐसा माना जाता है कि इन रंगों में सूर्य या फिर अग्नि का तत्व होता है। ये सदैव एक गर्मी की भावना पेश करते हैं। ये कम आकार और लंबाई का एक दृश्य प्रभाव पैदा करते हैं। यह हमेशा उत्साहजनक होते हैं। यह उत्साह एवं खुशी की भावना को पैदा करते हैं। वे सभी रंग जो इन रंगों के मिश्रण से बने हों या फिर उनमें इन तीनों में से कोई भी रंग अधिक मात्रा में पाया जाए, वह उष्ण रंग कहलाएँगे। शीतल रंग। ऐसा माना जाता है कि शीतल रंगों में वनस्पति या फिर पानी का तत्व होता है। वनस्पति एवं पानी दोनों ही शीतलता को इंगित करते हैं। नीला, हरा, बैंगनी रंग शीतल रंगों की श्रेणी में आता है। ये रंग शांतिपूर्ण रंग माने जाते हैं, जो आराम की भावना देते हैं। वे बड़े हुए आकार और लंबाई का एक दृश्य प्रभाव भी पैदा करते हैं।
यह एक चित्र है जिसमें उष्ण एवं शीतल रंग दोनों साथ में दिखाए गए हैं। आप देख सकते हैं पीला या पीले से बनने वाले जितने भी रंग हैं वो उष्ण हैं। इसमें पीला, नारंगी और लाल के विभिन्न शेड आ रहे हैं। लेकिन जो कूल कलर्स हैं उसमें हरा, नीला और उनके मिश्रण से बनने वाले रंग आते हैं। इनके अलावा भी एक और या दो श्रेणियाँ और हैं जिसे हम कह सकते हैं उदासीन रंग तथा अगली है धात्विक रंग। उदासीन रंग क्या होते हैं? श्वेत, काला या फिर इनके मिश्रण से बने रंग उदासीन रंग कहलाते हैं। धात्विक रंग धात्विक रंग का अर्थात है ऐसे रंग जो धातुओं के होते हैं। धातुओं में एक चमक और एक झिलमिलाहट होती है जो हमेशा ही मनुष्य को आकर्षक लगती है। इसके लिए आप कह सकते हैं गोल्डन कलर, सिल्वर कलर इत्यादि इसके उदाहरण हैं। आइए जानते हैं रंगों की विशेषताएँ एवं प्रभाव के विषय में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर रंग का एक प्रतीकात्मक महत्व भी होता है और दूसरा एक दृश्यात्मक महत्व भी होता है। यह हमारे मन एवं मस्तिष्क दोनों पर प्रभाव डालते हैं। आइए जानते हैं इनकी विशेषताओं को। लाल रंग, यह एक उत्तेजित करने वाला रंग है। इस रंग में सक्रियता एवं आक्रामकता होती है। यह रंग क्रोध, प्रेम, श्रृंगार एवं वीरता को प्रकट करता है। पीला रंग, यह ऊर्जा देने वाला एक रंग है। यह मानसिक सक्रियता को बढ़ाने वाला है। इससे प्रकाश, प्रोत्साहन, आशा एवं संतुष्टि आदि प्रकट की जाती है। नीला रंग, नीला रंग शांति को प्रकट करता है। यह शीतलता व एकाग्रता प्रदान करता है। इससे आशा, लगन, आनंद, विशालता, ईमानदारी, मधुरता, विस्तार, विश्वास, आत्मीयता आदि प्रकट की जाती है। हरा रंग, यह हमेशा ताजगी भरा रंग है और ताजगी का ही एहसास कराता है। यह हमेशा मन को सुखद अनुभूति प्रदान करता है। इससे हरियाली प्रकट होती है और यह रंग सौंदर्य, माधुर्य, सुरक्षा, विश्राम आदि को प्रकट करता है। बैंगनी रंग, यह रंग राजसी वैभव का प्रतीक है। इस रंग से सम्मान, रहस्य, समृद्धि, प्रभावशालिता, श्रेष्ठता एवं वीरता आदि प्रकट होती है। नारंगी रंग, नारंगी रंग आध्यात्म का सूचक है। यह प्रेरणादायक है और ज्ञान प्रदान करता है। यह अत्यधिक क्रियाशील है तथा चित्त को शांति प्रदान करता है। इस रंग से वीरता, संन्यास, वैराग्य, दर्शन एवं गर्व इत्यादि प्रकट किए जा सकते हैं। सफ़ेद रंग, यह रंग शांति, शुद्धता, पवित्रता एवं सत्य का प्रतीक है। यह प्रकाशयुक्त, हल्का तथा कोमल है तथा यह शुद्ध रंगों की श्रेणी में आता है। काला रंग, यह गंभीरता एवं एकांतवास का प्रतीक है। यह भी शुद्ध रंगों की श्रेणी में आता है। इससे भय, शोक, आतंक, अंधकार, विश्वासघात आदि प्रभाव उत्पन्न होते हैं। रंग योजना। रंग योजना के द्वारा हम विभिन्न रंगों की एक योजना तैयार करते हैं। रंग योजना एक रंग की हो सकती है, दो रंगों की, तीन रंगों की एवं विभिन्न प्रकार के इसके किस्में हैं। आइए जानते हैं एक रंग की योजना के विषय में। एक रंगी योजना में एक ही रंग का उपयोग होता है। इसमें एक ही रंग के टिंट एवं शेड्स होते हैं। इस तरह की योजना काफ़ी आरामदेह एवं उत्पादन में भी काफ़ी आसान होती है। जैसे हल्के नीले रंग की दीवारों पर गहरे नीले रंग या आसमानी रंग की डिज़ाइन एक रंगीय योजना का उदाहरण है। अनुरूप रंग योजना। यह समरूप रंग योजना को इसे आसन्न रंग योजना भी कहा जाता है। यह कलर व्हील पर आसन्न या पड़ोसी रंगों का उपयोग होता है। ऐसे रंगों में कम से कम एक वर्ण समान होता है। जैसे आप चित्र में देख सकते हैं, पीला, पीले के बगल में हरा एवं नारंगी, यह अनुरूप रंग योजना बनाते हैं। यह बहुत ही सुखद संयोजन होता है। पूरक रंग योजना। यह दो रंग योजना है। इस योजना में रंग चक्र के जो रंग हैं वो एक दूसरे के विपरीत होते हैं, जैसा लाल और हरा रंग का प्रयोग किया जाता है। कलर व्हील के बारह रंगों में से इस प्रकार के छह जोड़े प्राप्त किए जा सकते हैं। जैसा कि चित्र में दिखता है, पीले रंग के सामने जो रंग पड़ रहा है, मजेंटा या गुलाबी रंग, यह पूरक रंग योजना का निर्माण कर रहा है। अगला है विभाजित पूरक रंग योजना। यह तीन रंग की योजना है। इसमें आधार रंग और दो रंग होते हैं जो आधार रंग से अलग 150 और 210 डिग्री पर होते हैं। विभाजित पूरक रंग योजना में पूरक रंग योजना के समान ही तीव्र दृश्य विपरीतता होती है, लेकिन इसमें दबाव कम होता है। सामान्यतः यह देखा जाता है कि यह रंग योजना में एक कूल कलर और दो वार्म कलर होते हैं। त्रिरंग योजना। यह तीन रंगों की योजना है। किन्हीं तीन रंगों को जोड़ती है जो रंग चक्र पर एक समबाहु त्रिभुज बनाते हैं, जैसे पीला, लाल, नीला या नारंगी, हरा और बैंगनी।
चार रंगीय रंग योजना। यह योजना चार रंगों की योजना है। यह किन्हीं भी चार रंगों को जोड़ती है जो रंग के पहिए पर एक वर्ग बनाते हों, जैसे हरा, पीला, नारंगी, लाल और नीला बैंगनी। आइए अब जानते हैं रंगों के चयन में क्या बातें ध्यान में देनी आवश्यक है। जैसे उष्ण एवं शीतल रंगों का चयन मूलतः जलवायु, कार्य, अभिविन्यास और उपयोगीकर्ता की वरीयता के आधार पर ही किया जाना चाहिए। लिविंग रूम और डाइनिंग रूम में हल्के उष्ण से तटस्थ टोन के सबसे सफल रंग योजनाएँ मानी जाती हैं, जबकि गहरे टोन छोटे क्षेत्रों जैसे फर्नीचर, खिड़की और सहायक उपकरणों के लिए उपयुक्त होते हैं। बेडरूम की छत या बड़ी दीवार वाले क्षेत्रों पर गहरे रंग से बचना चाहिए, क्योंकि ये आराम और नींद के लिए कम अनुकूल माने जाते हैं। बाथरूम में गहरे रंग त्वचा त्वचा के रंग पर प्रतिबिंबित होते हैं, जो अप्रिय लग सकते हैं। उष्ण रंग गतिविधि को प्रोत्साहित करने के लिए और शीतल रंग एकाग्रता और चिंतन को बढ़ावा देने के लिए उपयोगी होते हैं। ऐसे में जो कूल कलर्स हैं, उनका यूज़ हम पुस्तकालय या जो हमारा कार्यक्षेत्र वाला कमरा हो घर में, उसके लिए हमें करना चाहिए। अत्यधिक गर्म या ठंडे रंग किसी विशेष कमरे या स्थान के लिए आदर्श हो सकते हैं, परंतु पूरे घर का में इस रंगों का उपयोग करना किसी कमरे को नीरस बना सकता है। खुले स्थानों अथवा आपस में जुड़े हुए कमरों के रंग चयन में इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि इन्हें एक क्षेत्र माना जाए या भिन्न विभिन्न क्षेत्र माना जाए। इस आधार पर अलग अलग जोन में विपरीत या एकीकृत टोन के माध्यम से अलग अलग रंग योजनाओं का प्रयोग किया जाना चाहिए। बनावट और सतह प्रकृति रंग की धारणा को प्रभावित कर सकती है। एक ही रंग चिकनी सतह, मैट या फ्लैट फिनिश सतह या ग्लास फिनिश वाली सतह में अलग अलग रंग दिखाई दे सकता है। अतः रंग के चुनाव के समय बनावट का भी ध्यान में रखना चाहिए। आज के इस व्याख्यान को मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ कि मेरे सभी शिक्षार्थियों को यह व्याख्यान उपयोगी लगा हो। धन्यवाद।